नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. कन्या राशि का रामनवमी के बाद उच्च का शुक्र बदलेगा भाग्य, मिलेगी बड़ी सफलता। अगर आपकी भी राशि कन्या है तो यह वीडियो अंत तक जरूर देखिए। आज हम बात करेंगे रामनवमी के बाद उच्च का शुक्र आपके आने वाले जीवन में क्या बदलाव लेकर आ रहे हैं। आपके राशि के स्वामी स्वयं बुध हैं और बुधदेव यहाँ पर नीच भंग राजयोग बना रहे हैं और कन्या राशि में सप्तम भाव में बुधदेव नीच के हो रहे हैं। पत्नी के माध्यम से अपार पैसा आएगा, पत्नी की संपत्ति का लाभ मिलेगा। आपके राशि का स्वामी अपने घर को देख रहा है। तो दोस्तों, इतना शुभ संयोग है, आपके राशि का स्वामी इतना अच्छा योग बनाकर आपके लिए रखे हुए हैं और ऊपर से आपके भाग्य और धन का स्वामी उच्च का होकर पत्नी के घर में बैठे हैं, यानी पत्नी का पति के माध्यम से लाभ और पति को पत्नी के माध्यम से लाभ, दोनों को एक दूसरे के माध्यम से लाभ होगा। अगर आप लव रिलेशनशिप में भी हैं तो भी यही नियम लागू होती है, आपको एक दूसरे के माध्यम से धन लाभ होगा। और भी चीज़ें लाभ हो सकती है, पद प्रतिष्ठा की भी लाभ हो सकती है। अपार धन आने का योग बन रहा है, धन की बारिश होगी, क्योंकि बुध और शुक्र दोनों एक साथ हैं, दोनों ही राजयोग बना रहे हैं। अब इतना अच्छा मौका तो बार बार नहीं आता ना, तो इसका पूरा आपको फायदा उठाना है। अगर आप लव मैरिज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर शुक्रदेव आपको सुंदर पति या फिर पत्नी देंगे, जो भी चाहते हैं। हनुमान जी की कृपा से यहाँ पर रामनवमी के बाद जैसा हमने टॉपिक रखा है, और यहाँ माँ लक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है, क्योंकि जब बुध और शुक्र एक साथ होते हैं तो लक्ष्मी नारायण योग बनता है। अब लक्ष्मी नारायण योग बना है तो जीवन में ऊंचाइयां तो मिलनी ही है। आपने जो सोचा भी नहीं था वो भी आपको मिलेगा, क्योंकि ये जो राजयोग है ना, राजयोग ही एक नहीं बल्कि कई कई मामलों में जीवन में उन्नति देंगे। तीसरे भाव का बृहस्पति जीवन में सुखता लाएंगे और शुक्रदेव केंद्र में सप्तम भाव में उच्च के हो रहे हैं। विदेश से लाभ मिलेगा आपको। वैसे आप सोच रहे होंगे हम हमारे जीवन में इतने सारे बुरे चीज़ें हो रही है तो भला अच्छा कैसे होने लगे, लेकिन दोस्तों ये सच है, क्योंकि समय का चक्र बदलता रहता है और जब पहिया घूमता है तब देखने वाले देखते रह जाते हैं, जलने वाले जलते रह जाते हैं और आप ऊंचाइयों को छू लेते हैं। बिल्कुल वैसा ही होने वाला है कन्या राशि वालों के साथ। और लोग जो धोखा अब तक आपको कर रहे थे, यूज कर रहे थे, फरेब कर रहे थे, आपने हालांकि आपको लग रहा है और ऐसा करते भी हैं लोग, पर एक बात ध्यान रखें कि आपका जो भाग्य है, आपकी जो तकदीर है, वो आपकी मुट्ठी में है।
अब सिर्फ आपको आगे बढ़ना है। वैसे भी आप मेहनती होते हैं, कर्म करना जानते हैं, बुद्धिमान तो बहुत होते हैं, बुध की राशि है और बुध तो बुद्धिमान आपको बनाएंगे ही। आप तमाम प्रयास करते रहते हैं, कभी भी पीछे नहीं हटते और एक दिन सफलता आपके कदम चूमती है। वैसे आपकी राशि के स्वामी बुध जो हैं वो यहाँ पर नीचभंग राजयोग में क्या होता है, अपार पैसा आता है। वैसे आपने सुना होगा नीचभंग राजयोग में अपार पैसा तो आता है पर चोट चपेट भी लगती है, पर यहाँ पर वैसा कुछ नहीं होगा क्योंकि उच्च के शुक्र बुध के साथ हैं और यहाँ पर कोई बुरी चीज़ें नहीं होगी, बल्कि ये दो शुभ ग्रह मिलके आपके जीवन में शुभता लाएंगे, ऊंचाइयों को देंगे। इसमें आपका भाग्योदय होगा। शुक्र के जो आप कार्य हैं उनसे आपको लाभ होगा। अब शुक्र का कार्य है जैसे महिलाओं से संबंधित कोई भी कार्य, वस्त्र है, आभूषण है, कॉस्मेटिक्स है या पार्लर है, कोई भी कार्य करते हैं तो बहुत अच्छा है। या फिर आप विदेश जाना चाहते हैं तो सुंदर सा समय है। विदेश से आप व्यापार करते हैं तो और भी अच्छा है। तो दोस्तों ये सपना सच होने का समय है। काम धंधे जोरों पर चलेगी, तेजी आएगी, लंबे समय से अटका फंसा पैसा भी वापस आएगा। धन लाभ होने के तो योग बन ही रहे हैं। आपके परिवार में खुशियां भी दस्तक देने वाली है। लेकिन एक गड़बड़ है और वो है ये है कि मंगल देव अष्टम भाव में है और पिता के घर में मंगल का होने से आपको अपने पिता के स्वास्थ्य पर ध्यान देना चाहिए। साथ ही इस समय आप जुए, सट्टे, लॉटरी से दूर रहिएगा, वरना लॉस लग सकता है और भाग्य में भी अवरोध पैदा कर सकते हैं मंगलदेव। तो आप इन चीज़ों से बचने के लिए रोज़ हनुमान चालीसा का एक बार पाठ कीजिए, सिंपल सा चीज़ है। और लाल वस्त्र मत धारण कीजिएगा सात मई तक। साथ ही संभव हो तो मंगलवार के दिन किसी मीठी चीज़ का दान आप बच्चों में, बुजुर्गों में, किसी में भी कर सकते हैं, गरीबों में कोई दिक्कत नहीं है। अगर लव लाइफ की बात करें तो हमने कहा आप लव मैरिज कर सकते हैं। वैवाहिक जीवन उत्तम बना रहेगा। जब अपनी प्यार से ही आपका विवाह होना है तो अच्छा तो रहेगा ही, और विवाहित हैं तो भी आपके प्रेम में मधुरता आएगी, आपको एक दूसरे से लाभ होगा। तो यहाँ पर प्रेम तो बढ़ना ही है। और नौकरी व्यवसाय की बात करते हैं तो हाँ, यहाँ पर आपको जीवन में उच्चता, शुभता आनी शुरू हो रही है। और आप कन्या राशि वाले यहाँ पर से जीवन यानी कि रामनवमी के बाद से ही आपकी लाइफ बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ेगी, आपका भाग्योदय हो रहा है। लेकिन शेयर मार्केट जुए सट्टे से दूर रहिएगा, फिर से हम बता रहे हैं, नहीं तो फिर लॉस लगेगा। और अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह तो होना ही है। बहुत अच्छे अच्छे संयोग बने हुए हैं, हार मत मानिएगा, जम के प्रयास कीजिए, सफलता कदम चूमेगी। निराशा को अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए और अनवरत प्रयास करते रहें। वाद विवाद में मत पड़िएगा, परिश्रम करें, आंखें मूंद कर किसी पर भी भरोसा ना करें, क्योंकि लोग अक्सर धोखा देने के लिए ही होते हैं। अच्छे भी होते हैं पर बुरे ज़्यादा हैं दुनिया में। संभल के रहिए और तरक्की करते जाइए ताकि जीवन में आपको पीछे मुड़ने की आवश्यकता ना पड़े। जो बीत गया वो आपका कल था, आने वाला समय आपका भविष्य है और वो ही आप आपको मुट्ठी में करना है। जम के प्रयास कीजिए, बहुत अच्छा सा समय है। धन तो आना ही है, साथ ही तमाम चीज़ें आपके पक्ष में है।
माथा को ठंडा रखें और प्रयास करते रहें। अगर आपको वीडियो हमारी पसंद आ रही है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।